शक्ल देख के ना बोली थी। एक सरकारी नौकरी फेंक के मारे, पूरा खानदान हाँ बोल दिया।
खत्म।
आज हम देखेंगे ऐसी ऐसी शादियाँ कि आज हम देखेंगे ऐसी ऐसी शादियाँ जिनको देखकर याद आ जाएंगी आपको अपनी भाभियाँ। मतलब कि आज हम देखेंगे ऐसी ऐसी शादियाँ जिनको देखकर आपको याद आ जाएंगी बड़ी बड़ी वादियाँ। तो चलो यार ज़्यादा टाइम का चप्पू नहीं चलाएंगे, बढ़ते हैं सीधा वीडियो की तरफ। अरे ये कैसी शादी है, मतलब कि इनको पहले ही अपना बच्चा मिल चुका है। यार कहाँ ऐसी शादी होती है जहाँ बच्चा पहले ही मिल जाता है यार, हमें भी बताओ।
अगर हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या।
अरे ये बच्चा वही है जो सीना ठोक कर कहेगा कि मैंने अपने बाप की शादी देखी है। अगर आपको भी शादी से पहले ही बच्चा चाहिए तो नीचे कमेंट करके बताना। फिर हमारे प्रधानमंत्री एक योजना का ऐलान करेंगे, नन्ना मुन्ना बाल योजना, जिसके तहत आपको शादी से पहले ही बच्चा दे दिया जाएगा।
कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं जी।
अरे इस दूल्हे का हाथ जैसे ही इसकी साली ने पकड़ा ना यार, दूल्हे के चेहरे पर स्माइल देखो यार, इतनी खुशी,
इतनी खुशी, इतनी खुशी।
और दूल्हे के चेहरे की तरफ ध्यान से देखो, लगता है कि पेट में लड्डू बर्फी सब कुछ फूट चुका है। अरे लड्डू वड्डू छोड़ो, पूरा का पूरा हलवाई ही फूट चुका है। लेकिन यार खुशी देखो यार, बस ज़िंदगी में ऐसी ही खुशी हमको मिलनी चाहिए। यार यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है कि जो लड़कियाँ ज़्यादा भाव खाती हैं उन्हें ऐसा ही मतलब कि ऐसा ही पति मिलता है। यार जरा दुल्हन की तरफ देखो, बेचारी को बहुत गहरा सदमा लगा है। अरे दुल्हन क्या हुआ, इतना सुशील और बढ़िया पति मिला है तुझे, फिर भी तेरी शक्ल ऐसी क्यों है? हाँ यानी कि ये अंदर ही अंदर बोल रही होगी कि हे ऊपर वाले उठा ले मुझे।
ए, उठा ले रे देवा।
अरे भाई यहाँ देखो यार, ये सब क्या देखना पड़ रहा है, मतलब कि दूल्हे ने लगा कर रखा है कि सरकारी नौकरी। और दूल्हे के चेहरे पर खुशी देखो यार, ऐसी खुशी किस किस को चाहिए नीचे कमेंट करके बताओ। क्योंकि हमारे प्रधानमंत्री एक और योजना का ऐलान करने वाले हैं, सरकारी नौकरी शादी योजना, जिसके तहत शादी करने के लिए आपको स्पेशल सरकारी नौकरी दी जाएगी और शादी होते ही छीन ली जाएगी।
जनता को आप मूर्ख समझना बंद कर दीजिए, इस प्रकार की बचकाना बातें।
बेचारी दुल्हन की तरफ देखो यार, ये यही बोल रही होगी,
मारो हमको, मारो हमको, जिंदा मत छोड़ो सालो।
लेकिन यार दूल्हा एक नंबर ढूंढा है घर वालों ने, बिल्कुल मौज कर रखी है। तो भाई आज ही किताबें पकड़ लो और भाई सरकारी नौकरी के पीछे पड़ जाओ हाथ धो करके, क्योंकि आप सरकारी नौकरी के पीछे भागोगे तो भाई सुशील कन्या आपके पीछे भागेगी। यार मैंने सुना था कि प्यार अंधा होता है, लेकिन मुझे लगता था कि मजाक में बोलते होंगे, लेकिन आज पता चल गया यार प्यार सच में अंधा होता है। क्योंकि यार रंग रूप से क्या ही होता है, बस प्यार सच्चा होना चाहिए। बाकी दांत यार लड़के के एक नंबर है, बिल्कुल लड़की के दांतों से मेल खा रहे हैं, गोरे गोरे। आपके मुंह से यही निकल रहा होगा कि इसे देखने से पहले आखिर मैं टपक क्यों नहीं गया, आखिर मुझे मौत क्यों नहीं आ गई। लेकिन यार किस्मत की बात है, आपकी रही फूटी किस्मत और इनकी भाई किस्मत देख ही रहे हो आप।
अगर आपको इंसाफ चाहिए तो यार धरना दो, धरना दोगे तभी भाई ऐसी सुशील <laughs> कन्या मिलेगी, नहीं तो भाई सरकारी नौकरी एकमात्र इलाज है, उसके पीछे पड़ जाओ यार। और यहाँ देखो दुल्हन दूल्हे को रसगुल्ला खिलाना चाहती थी, लेकिन भाई दूल्हे ने खाया ही नहीं। यार बारातियों ने मतलब पेट भर भर के खाना खाया होगा, दो चार दिनों का एक साथ खा लिया होगा, लेकिन दूल्हे राजा बेचारे भूखे ही हैं, उनका मन ही कर नहीं कर रहा शादी खाने, मतलब कि यार क्या शादी खाने का नहीं, लड्डू खाने का यार क्या निकल रहा है मुँह से। सच में यार शादी वाले दिन लोग इतनी भूख मचाते हैं, ऐसे मतलब कि खाने पर टूटते हैं जैसे कि एक हफ्ते से कुछ भी ना खाया हो, मतलब कि दो दिन पहले से ही खाना बंद कर देते हैं कि साला शादी में खाएंगे। यार अब यहाँ देखो, मैं पहले ही बोल दूं कि रंग रूप से कुछ भी नहीं होता है, लेकिन यार कुछ कुछ तो होता है, इतना भी कुछ नहीं होता, मतलब कि यार कुछ कुछ तो होता ही है।
अरे कहना क्या चाहते हो?
लेकिन यार मुझे एक बात बहुत अजीब लगी, लड़की के डिम्पल्स की तरफ देखो जरा, ऐसा लग रहा है जैसे कि भाई स्पेशल खड्डा खोदा हो पेड़ लगाने के लिए।
ये क्या बात, ये क्या बात करता है यार?
मतलब कि यार देखने को तो बहुत अजीब लग रहा है, यानी कि नकली ही बनवाया होगा, मतलब आजकल बना देते हैं यार लोग भी, पता नहीं क्या क्या करते हैं, जैसे दिखते हो वैसे रहो, लेकिन नहीं डिम्पल डलवाने हैं इनको तो। लेकिन यार एक आधा दूल्हे के भी डाल देते तो जोड़ी एक नंबर लगती। खैर आप इसके बारे में क्या सोचते हो, अगर आपको भी डिम्पल डलवाने हैं तो यार डलवा लेना मार्केट से। अरे दूल्हा देखो आराम से खड़ा हुआ है, लेकिन दुल्हन को सब्र नहीं है, यानी कि दुल्हन से खुशी बर्दाश्त नहीं हो रही है और दुल्हन दे दनादन नाचने लगी। अरे यार यहाँ देखो अंकल जी क्या कर रहे हो, मतलब कि कुछ तो रहम करो जवानों पर।
साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
जवान में पता नहीं कंचे खेलते रहे जो इनको बुढ़ापे में शादी करनी पड़ रही है। लेकिन आप क्या सोचते हो नीचे कमेंट करके बताओ। हंसते रहा करो, सब्सक्राइब बटन को काला करो, इंस्टाग्राम पर आ जाओ है ना, फॉलो कर लेना। फिर मिलते हैं नई वीडियो में।